चलिए लिमसेट के एकोट आपड से मिलते हैं चिराग से जिनकी All India Rank 31 है जो कि डेली से हैं और वो आर्यन की फ्रेंड ही है जिसके All India Rank 3 थी तो चिराग सबसे पहले तो All India Rank 31 के लिए धेर सारी सुपकामना है तो चिराग के बारे मैं बता दूँ चिराग ने भी डेली इनवर्सीटी से ग्रिशन करा है कम्प्लीट फाइनल यर में थे और फाइनल रपेडिंग के साथ इतनी अची रैंक अचीफ की चिराग इन आपकी जो सकसे जर्नी इंटायर वो आप जहू बता है क्योंकि कई से कि से की तयारी स्टार्ट कर नी है तो उसके साथ साथ सर फिर मैं ने स्टार्ट करी पढ़ाई करना और सर्गूलर्ली मोग तैस्ट से फुली रिप्रेड होई रखें थे सारे टाइप के मोग ने लगा सर्प्राइज अगयरा थोड़ा सा पेपर अलग आया था लेकिन एस तो चिराग जैसे आपने बोला कि तैयारी कर रखी थी टेस्ट पेपर बहुत अच्छे दिये तो सबसे इंपॉर्टन चीज होती ही जब हम टेस्ट पेपर देते हैं तो टेस्ट पेपर में आपके स्कोर अपडाउन भी हुए क्योंकि हमने बहुत टेस्ट लिए हर तरह के लि पूरे प्रॉपर ली पढ़ाई कि कभी करते उस दिन crop करता था और उसके बाद आपका लेक्षर मि ने देखता था कि दूसरे तरीके से कि आप तासलों करना सिखा रखा ओ जैसे मैं निग रहा है वैसे ना पर रखा हो और उसके बाद सार जो कुछ कोशन होते हैं जो ट्रिकी होते हैं जैसे पाथ-शे कोशन उसके अंदर तो उनके कोशन नंबर नोट कर लेता था कि बाद में अगर मुझे यूज ने हो एक्जाम को कैसे मैनेज़ किया जैसे आज दो दिन पहले एक उससे पहले मुझे टाइम नहीं मिलेगा एक उससे पहले ही अपना रिवीजन करना और इपने उसके बाद पहले एक की प्रिपेरेशन करके एक्जाम दी और फिर एक दिन जो बचाता उसमें मेली थोड़े बहुत एलार के चला गया था क्योंकि पहले से पेपर था फर्स्टाइम था आपने सेक्शन की प्रैक्टिज भी थी पर एक्जामनेशन हॉल में जब पेपर देखा तो क्या थोट आया और टाइम मैनेजमेंट कैसे रखा और क्या-क्या चीज़ें दिमाग में ही जिसको आपने इग्णोर करके इतना अच्छा परकॉम किया सबसे पहले तो आया तब यह था कि सबसे पहले जैसे आप बोलते थे कि पहले 20 विसकौर्शन आप कहते थे तो उसी तरीके से मेरा यह था कि जो भी मुझा मुझा मिलेंगे जो भी हल लगेगा कि दो मैं छोड़ दूगा तो मैंने वहीं को लो किया और जल्दी-जल्दी सा तो यह बताओ कि आपने क्योंकि इतने अच्छी रहें का चीफ की फाइनल के साथ तो आप अपने जूनियस को क्या स्पेशली मैसेज देना चाहोगे प्रिफशली वह बच्छे जो कई बास सुचते हैं पर फामल हो जाय फिर मैं ऐस को लेके क्या थोट है सर मैं तो यह कहूँगा कि फाइनल यर के साथ मैनेज हो सकता है क्योंकि को लेज में आपको इतने जादा भी नहीं पढ़ना होता है एक्जाम से थोड़े दिन पहले ही पढ़ना होता है तो वह स्टार्ट कर दें प्रिपरेशन लेकिन मैं कहूँगा कि एक्जाम से तीन-चार महीने पहले स्लेवस कंपलीट करके और टेस्स सीरीज पर वह ज्यादा फोकस करें क्योंकि आपका अगर स्लेवस भी कंपलीट है तो वह सकता है आपको उन टाइप के कोशन की आदत ना हो या स्पीड मैनेजमेंट की आदत ना हो तो टेस्स सीरीज पर एक्दम अच्छी तरीके से फोकस करें और उसके बाद सर आपके सुनें जो भी आप कहते हैं कि यह करें हो गरें वह सबसुनते रहें बिलकुल सही बोला अच्छा बचाओंगा आपकी पैरेंट भी होंगे तो उनको बुलाओ उनसे भी मिलाकार करते हैं यस सर जी नवशका अपनी महनत करते हैं हमारा एक गाइड़न सोता और ये दोनों कॉमन कॉमिनेशन से बच्छे अच्छा रिजल्ट देते हैं डेली के तो बहुत बच्छे इंपीटर से जुड़े होते तो आपके बेटे ने बहुत अच्छी रहेंक अचीफ की फांट के साथ तो आप चिराक जी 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 अभी ऐसे नाइटी तरीची में जाके भी परफॉर्म करेगा और बहुत अच्छी इसने रहेंक अचीफ की एक बार फिर से बहुत बहुत बदाई आपको क्योंकि आप जब आओगे तो बहुत अच्छा लगेगा अंजी सार आएंगे जब आएंगे जी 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 तैंक यू अन्ट बेस्ट थैंक यू